नमस्कार दोस्तों, Adhyayan Ganga के यूट्यूब मंच पर आप सभी का स्वागत और हार्दिक अभिनंदन। UPTET notification 2021 जारी, ये जानकारी आपको दी जाएगी। नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती notification TGT PGT 2021 रिजल्ट जारी, सत्ताईस हजार नई TGT PGT शिक्षक भर्ती, प्राथमिक शिक्षक भर्ती में स्नातक 50% अनिवार्य। क्या प्राथमिक शिक्षक भर्ती में शिक्षा मित्रों को मिलेगा मौका? क्या NIOS DElEd अभ्यर्थियों को यूपी में मिलेगा मौका? ये तमाम जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको दी जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। UPTET notification 2021 जारी, और ये बड़ी एक खुशखबरी है कि UPTET notification 2021 कभी भी जारी किया जा सकता है। बोर्ड की तरफ से सब कुछ कंप्लीट कर लिया गया है, बस नोटिफिकेशन अपलोड कभी भी किया जा सकता है। तो UPTET का नोटिफिकेशन कभी भी आ सकता है। ये बड़ी खुशखबरी है, तैयारी में आप लग जाइएगा UPTET की, चाहे वो प्राइमरी लेवल का हो या जूनियर लेवल का हो। और ये नई शिक्षक भर्ती का आगाज समझिए हो चुका है और UPTET का नोटिफिकेशन आपको जल्द देखने को मिलेगा। इसके बाद में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के नोटिफिकेशन की यदि बात करें तो टीईटी की जो परीक्षा है वो नवंबर में संभावित है, और जिस प्रकार से पिछली भर्ती में भी देखा गया एक महीने का समय दिया गया था सुपर टेट के लिए, तो यहाँ पे भी सुपर टेट के लिए काफ़ी कम समय मिलेगा, क्योंकि आने वाले समय में विधानसभा चुनाव भी होंगे और गवर्नमेंट चाहेगी कि उससे पहले पहले इस भर्ती को कंप्लीट करा लिया जाए, जिसका कि चुनावी लाभ जो है सरकार उठा सके। तो ये भर्ती जो है इसका नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा जल्द, क्योंकि पहले तो UPTET का आयोजन होगा, उसके बाद में आपको जल्द ही सुपर टेट के लिए नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं TGT PGT 2021 रिजल्ट को लेकर, और TGT PGT 2021 का रिजल्ट बहुत जल्द जारी होने वाला है। अगले सप्ताह से रिजल्ट जारी होना शुरू हो जाएगा। पहले पीजीटी का रिजल्ट आएगा, उसके बाद में टीजीटी का रिजल्ट आएगा। और पीजीटी में हालांकि इंटरव्यू भी होगा, लेकिन टीजीटी में इंटरव्यू नहीं होता है। तो टीजीटी का तो जो भी रिजल्ट आएगा वो फाइनल ही होगा, जो भी कट ऑफ जारी होगा, लेकिन पीजीटी में उसके बाद में इंटरव्यू का आयोजन भी होगा। और इसके बाद में सत्ताईस हज़ार नई TGT PGT जो भर्ती है उसका राह भी आसान हो जाएगा। जैसे ही TGT PGT 2021 भर्ती कंप्लीट होती है, सत्ताईस हज़ार नई TGT PGT शिक्षक भर्ती आपको देखने को मिलेगी। और प्राथमिक शिक्षक भर्ती में स्नातक 50% अनिवार्य है। तो देखिएगा, ये जो है एनसीटीई ने जो गाइडलाइन जारी की थी उसमें 50% की अनिवार्यता दी गई थी, लेकिन बाद में कोर्ट ने हस्तक्षेप किया और ये जारी किया कि 50% की जो अनिवार्यता है उसको समाप्त कर दिया। लेकिन बाद में भी कई सारे राज्यों में इस प्रकार से वैकेंसी आई जहां पे 50% देखने को मिला। हालांकि यूपी में उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में इस अनिवार्यता को समाप्त कर दिया गया था, लेकिन junior shikshak Bharti में 50% की अनिवार्यता रखी गई। तो ऐसा ही prathmik shikshak Bharti में यदि नई शिक्षा नीति लागू हो जाती है तो ये अनिवार्यता देखने को आपको मिल सकती है। लेकिन इस भर्ती में जो विधानसभा चुनाव से पहले आने की संभावना है, इसमें ये अनिवार्यता नहीं रहेगी। और ये एनसीटीई को निर्देश भी दिया गया था कि इसको चेंज किया जाए, क्योंकि जिस मानक के आधार पर अभ्यर्थी ने बीएड, बीटीसी, डीएलएड जो भी किया है उसके आधार पर ही वैकेंसी निकाली जानी चाहिए। हालांकि पिछले विज्ञापन में जो दिया गया था उसमें स्नातक या पर परास्नातक में से कोई एक होना चाहिए, स्नातक या स्नातकोत्तर में से कोई एक मांगा गया था, तो उसी प्रकार से इस बार भी देखने को मिल सकता है। और क्या प्राथमिक शिक्षक भर्ती में शिक्षा मित्रों को मिलेगा मौका? बिल्कुल मौका मिलेगा। और आगामी जो शिक्षक भर्ती है उसमें चाहे बीएड हो, बीटीसी हो, डीएलएड हो या शिक्षा मित्र हो, सभी को मौका दिया जाएगा। हालांकि सपा के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं अखिलेश यादव, उन्होंने कहा है कि अगर उनकी सरकार आती है तो शिक्षा मित्रों को स्थायी अध्यापक बनाया जाएगा। और ऐसा बीजेपी की अभी गवर्नमेंट है वर्तमान में, अगर चाहे तो ये गवर्नमेंट भी ऐसा कर सकती है। अगर ऐसा होता है तो फिर इनको आवश्यकता नहीं होगी, लेकिन फ़िलहाल के लिए अभी प्राथमिक शिक्षक भर्ती में शिक्षा मित्रों को शामिल किया जाएगा। क्या NIOS DElEd अभ्यर्थियों को यूपी में मिलेगा मौका? और NIOS DElEd के जो अभ्यर्थी हैं, अगर आपने देखा होगा कई सारे राज्यों में notification जारी किए गए जहां पे शामिल नहीं किया गया, लेकिन बाद में उनको शामिल कर लिया गया। जैसा कि जो ज्वलंत मुद्दा है वो बिहार का है और बिहार में पहले NIOS DElEd को शामिल नहीं किया गया था, बाद में कोर्ट के हस्तक्षेप के द्वारा एनसीटीई को ये जारी करना पड़ा और इनको शामिल किया गया बिहार प्राथमिक शिक्षक भर्ती में। तो सभी राज्यों में इनको शामिल किया जाएगा, ऐसी संभावना है और इनको शामिल करना भी चाहिए क्योंकि इन्होंने भी मेहनत की है, अपने जीवन के कीमती साल इसमें लगाए हैं NIOS DElEd में, तो सभी अभ्यर्थियों को मौका मिलना चाहिए। तो बस यही आज का वीडियो था। ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करिएगा और Adhyayan Ganga यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।